Bano Qudsia कहती हैं कि मर्द आँखों से मोहब्बत करता है और औरत कानों से मोहब्बत करती है। मतलब मर्द उस औरत से मोहब्बत करता है जो खूबसूरत हो और औरत उस मर्द से मोहब्बत करती है जो बातें दिल फरेब करता हो। दुनिया की सारी कामयाबियाँ समेटने के बाद भी मर्द अपनी मनपसंद की औरत के कदमों में अपनी शिकस्त तस्लीम कर लेता है। मोहब्बत में बच्चा बन जाओ और लड़ाई के वक्त समझदार। इस तरह सच्ची मोहब्बत कर सकोगे और समझदारी से काम लेते हुए लड़ाई भी ना करोगे और हमेशा खुश रहोगे। किसी बेकदरे शख्स से की जाने वाली मुखलिस मोहब्बत आपको सारी ज़िंदगी के लिए ज़हनी मरीज़ बनाने के लिए काफ़ी होती है। मर्द अगर चाहता है कि वो औरत के दिल से कभी ना उतरे तो उसे चाहिए बीवी की इज़्ज़त करे, तन्हाई में भी और दुनिया के सामने भी। दुख की दरारें चेहरों से तो ख़त्म हो जाती हैं, लेकिन इंसान के अंदर उतर कर उस एक गोशे को वीरान कर देती हैं जो सिर्फ़ किसी एक इंसान के लिए मखसूस होती है। रिश्ते तोड़ना बहुत आसान है, असल समझदारी ये है कि कुछ भी हो जाए दरगुज़र करके मोहब्बत को कायम रखा जाए, वरना रिश्ता ख़त्म करने का पछतावा आपको ज़िंदगी भर सुकून से सोने नहीं देगा। कुछ अरसे के लिए राब्ते में पहल करना छोड़ दीजिए, आपको पता चल जाएगा कि आप कितने मुर्दा पौधों को पानी दे रहे थे। लोग ख़ास नहीं होते, बल्कि ख़ास तो हमारी चाहत होती है जो किसी को हमारे लिए ख़ास बना देती है, वरना यहाँ तो हसीन और जमील चेहरे भी दिल से उतर जाते हैं।
सिर्फ दो लोग आपको सही तरह से समझ सकते हैं, एक वो जो आपके हालात से गुज़रा हो और दूसरा वो जिसको आपसे शदीद मोहब्बत हो। रोता वो इंसान है जिसने रिश्ता दिल से निभाया हो, वरना मतलब का रिश्ता रखने वालों की आँखों में ना तो शर्म होती है ना तो पानी। ज़िंदगी में एक ऐसे शख्स का होना बहुत ज़रूरी है जिसको दिल का हाल सुनाने के लिए लफ्ज़ों की ज़रूरत ना पड़े। अगर लोग आपको कबूल नहीं करते तो भी मायूस नहीं होना, क्योंकि लोग अक्सर वो चीज़ें छोड़ देते हैं जिनकी कीमत वो नहीं दे सकते। जब अचानक दिल उदास हो जाए तो रूह की मरम्मत करने का लम्हा होता है। सुना है तौबा करने से रूह की मरम्मत हो जाती है। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। मेरा वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत शुक्रिया। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरन कसीरा। यूँ ही मेरे वीडियो देखा कीजिए। अल्लाह हाफिज़।